Hello everyone, welcome back to my new video. तो जी कैसे हैं आप सब? आई होप आप सब अच्छे ही होंगे। तो फ्रेंड्स आज के वीडियो में आपका स्वागत है जी। तो फ्रेंड्स आज ही मेरी वीडियो है इस तरह किचन में आ, हम देखिए ऑर्गेनाइज़र को लेकर, जैसे घर में हमारे कई खाली बॉक्स होते हैं, कंटेनर्स होते हैं, तो उनसे आज बहुत ही प्यारे प्यारे ऑर्गेनाइज़र बनाएंगे जीरो कॉस्ट में। तो फ्रेंड्स फोर या फाइव आइडियाज़ हैं, तो ठीक है जी, एंड तक जुड़े रहिए, स्टार्ट करते हैं। तो जी इधर मैंने लिया है वॉलपेपर फ्रेंड्स, इस तरह के आते हैं। तो ये कईयों के पीछे टेप चेपी टाइप सी लगी होती है जो कि वाटरप्रूफ से होते हैं। तो ये थोड़े से सिंपल वाले हैं, तो जैसे आपको ठीक लगे वैसे लीजिए, ठीक है जी। ये टेन रुपीज़ की रेंज में एक वॉलपेपर होता है। तो ये हर कलर में, हर शेप में और इस तरह डिज़ाइनिंग में आते हैं। तो फ्रेंड्स ये वाला सबसे पहले हम यूज़ करेंगे। तो जी एक मेरे पास बॉक्स है कलर का, जैसे लोरियल वगैरह कलर्स हैं तो चीज़ होती हैं, तो उसके बाद हम क्या करते हैं, ये कबाड़ में दे देते हैं या फेंक देते हैं बॉक्स। बट फ्रेंड्स ये बॉक्स है जैसे फ़ोन के हैं, फ़ोन आता है जिनमें काफ़ी मजबूत होते हैं, तो जी ये हमारे सालों साल चलते हैं, तो उनसे हम घर और किचन के लिए बहुत सुंदर चीज़ें बना सकते हैं। तो जी इधर फेविकोल लिया है और ये बॉक्स के ऊपर ये रेड कलर में है, काफ़ी मजबूत है। तो जैसे हमारे कलर वगैरह मजबूत मतलब महंगे आते हैं, उसी तरह बॉक्स भी काफ़ी मजबूत होते हैं। तो ठीक है जी, इनका हमें देखिए फ़ायदा उठाना चाहिए। तो फ्रेंड्स ऊपर से थोड़ा सा मैं इस तरह की शेप कट करूँगी। बहुत ही ज़्यादा जीरो कॉस्ट में हमारा जी ये कंटेनर बनने जा रहा है और ये मैं दिखाऊंगी आपको कि किचन में हम किस तरह इसको यूज़ करेंगे। तो जी कटर से बस फ्रेंड्स ऊपर का पोर्शन है वो मैं थोड़ा कट कर दूंगी और इधर साइडों में इधर हम ना पेपर टेप, उसको मास्क मास्किंग टेप भी बोलते हैं, तो वो जी आपको स्टेशनरी शॉप पे आराम से मिल जाएगी। तो ये देखिए फ्रेंड्स फाइनल लुक इसका। तो इधर मैंने साइडों में पेपर टेप लगा दी है और कितना प्यारा हमारा ऑर्गेनाइज़र बन गया है। दूसरा जी इधर फ्रेंड्स लकड़ी के छोटे छोटे पीस पड़े हुए थे मेरे पास, तो ये बाहर कबाड़ में थे, मैं उठाकर ले आई। बस जी यही पेपर की मैंने स्क्वायर साइज में कटिंग कट करी है। तो इधर आप देखकर ऊपर रखकर अंदाज़ा लगा लीजिए, तो उतना उतना मैंने कट कर लिया और फेविकोल से इनके ऊपर ये हम पेस्ट कर देंगे। तो ये पीस है जी वैसे बेकार पड़े थे, बट ये हमारे किचन में इन बहुत ही ज़्यादा उपयोगी है। इन पे हम अपने छोटे छोटे डिब्बों को रख सकते हैं और कितने सुंदर लगते हैं फ्रेंड्स। इनको आप चाहो तो इनको पेंट भी आप कर सकते हो लकड़ी के छोटे छोटे पीस को। तो जी अक्सर हमारे जब मिस्त्री वगैरह घर में लगते हैं तो ऐसे पीस हमारे हर किसी के घर में बच जाते हैं। तो ये देखिए जी किचन की सेल्फ के नीचे ये स्पेस खाली होता है, तो पहला हमने साइड में ही लगा दिया ओवन के और दूसरे पे जैसे छोटी छोटी डिब्बियाँ रखने के काम आ जाता है। इसको आप जैसे मर्ज़ी इस तरह भी डिकोर कर सकते हो। तो फ्रेंड्स, इस तरह अगर आपके पास भी छोटे छोटे पीस हैं तो आप उनको इस तरह डेकोर कीजिए। आगे फ्रेंड्स, इस तरह के प्लास्टिक के कंटेनर काफ़ी फ़ूड वगैरह के भी आते हैं और ये मेरे जी बिस्किट वगैरह के हैं। दोनों खाली हो चुके थे, इनको भी कई बार हम फेंक देते हैं, बट इनको भी थोड़ा सा अगर हम डेकोर करेंगे तो ये हमारे बहुत ही प्यारे दो कंटेनर बन जाते हैं। तो फ्रेंड्स, इनमें भी बस यही पेपर, आप चाहो तो कोई और पेपर भी यूज़ कर सकते हो, बट मुझे ये बहुत सुंदर लगा, मतलब इसकी डिज़ाइनिंग बहुत अच्छी लगी। तो इस तरह जी बस फेविकोल लगाया है और फेविकोल को फ्रेंड्स ये पेपर लगाने के बाद ना आप ऊपर से फेविकोल थोड़ा सा लगाएँगे ना तो ये चीज़ की मियाद भी बनी रहेगी, ये जल्दी से पेपर हमारा नहीं उतरता। तो कुछ नहीं करना जी, एक साइड ना थोड़ी सी नाप लीजिए, इधर से मैंने एक नाप लिया और फिर बाकी के पीस से ना हम उसी पीस को कट कर ऊपर रख कर कटिंग कर लेंगे। तो सेम ही हमारी जो साइज में कट करा है वैसी ही शेप आ जाएगी। तो इस तरह एक एक पीस काटने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। बस जी फिर फटाफट हम इनको पेस्ट कर देंगे। और ये है ऊपर के ढक्कन। तो फ्रेंड्स ये ढक्कन के ऊपर भी इस तरह का स्क्वायर साइज़ का पीस कट कर फेविकोल से लगा देंगे। तो बहुत सारे कंटेनर होते हैं फ्रेंड्स, कुकीज़ वगैरह बच्चों की आती है इस तरह में। तो ये देखिए जी दो इतने प्यारे मतलब रेडी हो चुके हैं देखने में, अब और ज़्यादा सुंदर लग रहे हैं। तो इनमें आप भुजिया वगैरह या कई चीज़ें ना डिब्बों में आती है, जैसे कॉम्प्लेन हो गया या चाय पत्ती, चीनी, जैसे मर्जी आप चाहो तो उन इनको आप अपने हिसाब से यूज़ कीजिए। बट फ्रेंड्स देखने में बहुत ही ज़्यादा सुंदर ये हमारे दो ऑर्गेनाइज़र बन चुके हैं और किचन में पड़े भी बहुत ज़्यादा सुंदर लग रहे हैं। आगे फ्रेंड्स ये मेरे पास अक्सर तेल की इस तरह की कैनी आती है तो काफ़ी इकट्ठी हो जाती है, तो मैंने कईयों के तो पोट बना रखे हैं जैसे मेरी बालकनी वगैरह में, छो मिनी गार्डन में, बट आज थोड़ा सा कुछ डिफरेंट सोचा है। किचन के लिए हमारा टॉपिक चल रहा है तो किचन के लिए ऑर्गेनाइज़र बनाएंगे इसका। तो पहले हम क्या करेंगे, कोई मार्कर से इस तरह की शेप दे लेंगे जैसा कि हमने बनाना चाह रहे हैं। फिर थोड़ा सा कटिंग है जो कटर से इजी हो जाती है। तो इधर थोड़ी ये मजबूत थी, पाँच की लीटर की ये ऑयल की, रिफाइंड ऑयल की कैनी है। तो फिर मैंने सोचा कि इसको क्यों ना नाइफ़ से ही किया जाए। तो इधर जी आ, बस फिर मैं गैस के पास ले आई और थोड़ा सा जो बचा हुआ पोर्शन है उसको नाइफ़ से हम इजीली नाइफ़ को ऐसे गर्म कर कर ईज़िली कट कर सकते हैं। बस फ्रेंड्स जो भी चीज़ बनानी है उसका पहले आप मार्कर से निशान लगा लीजिए। तो इधर जी देखिए मैंने आ, मुर्गी का मतलब इस तरह का फेस टाइप सा बनाया है। भी इस तरह का हमारा ऑर्गेनाइज़र बनेगा जो हमारा देखने में बहुत सुंदर और बहुत ही प्यारा लगेगा। ठीक है जी, तो ये ईज़िली पाँच दस मिनट में गर्म किए हुए नाइफ से कट हो जाता है। तो ये देखिए, कट होने के बाद ये वाला पोर्शन एक बार साइड में रख देंगे, ऊपर वाला उसका भी यूज़ करेंगे। और इधर मैंने इसको ऑयल वाली को अच्छे से और क्लीन कर लिया, क्योंकि अगर पेंट करेंगे ना तो वो फिर ऑयल की है, वो स्लिप होता रहता है, पेंट हमारा उस पर नहीं हो पाता। तो पहले वॉश कर लिया है, अच्छे से सुखा लिया, उसके बाद बस जी हम इस पर अपना कलर अप्लाई करेंगे। तो सबसे पहले फ्रेंड्स मैंने लिया है एक्रेलिक पेंट। एक्रेलिक पेंट होते हैं, लॉन्ग स्टे होते हैं, जो किसी भी दीवार पे, प्लास्टिक के कंटेनर पे, कोई भी चीज़ पे, सूटों पे हम इज़िली इनको कर सकते हैं। और ये दो चार साल कहीं नहीं जाते, काफ़ी सुंदर होते हैं ये कलर। हम तो फ्रेंड्स बस जी इधर ऊपर है जो इस तरह हैन का हम मुंह बनाएंगे। और ऊपर मैंने ये कटिंग कर ही ली थी साथ के साथ ही, जो इसकी मुर्गी की कलगी सी है। और इधर सारी को ब्लैक कर देंगे। और इधर जी मैंने ली है गूगली आइज़। गूगली आइज़ भी स्टेशनरी शॉप से टेन रुपीज़ की रेंज में पैकेट आता है काफ़ी सारा, तो वो हमें मिल जाता है, तो बहुत ही ज़्यादा सस्ता है। तो इधर लगा दीजिए गूगली आइज़, इससे और ही ज़्यादा मतलब सुंदर लग रही है। तो अब फ्रेंड्स आगे का इस तरह मुंह टाइप सा हम इसका बना देंगे। थोड़ा सा ऊपर से येलो किया है और नीचे की तरफ से थोड़ा सा इस तरह रेड। तो देखिए जैसे जैसे पेंट हो रहा है ये मतलब और ज़्यादा खूबसूरत लग रही है। तो आप इस तरह की बड़ी बड़ी जो कैनी होती हैं फ्रेंड्स ऑयल की, आप उनसे या तो अपने पोट वगैरह बनाइए गार्डन के लिए, फेस बनाकर सुंदर सुंदर डेकोर कीजिए, या फिर इनको इस तरह यूज़ कीजिए। तो फाइनल टच इसका जी बस ब्लैक हो चुका, उसके बाद वाइट डॉट इसकी बस कहीं कहीं इस तरह शो कर देंगे, मतलब देखने में सुंदर लगेगी। तो ये जी इसका फाइनल लुक। तो फ्रेंड्स मैंने तो इसमें एक्चुअली घर में कोई एग वगैरह नहीं खाता। अगर आप यूज़ करते हैं तो इस ये एक तरह का मुर्गी के साथ एग का मतलब बहुत अच्छा लगता है, तो आप इसमें अंडे वगैरह रख सकते हैं, बहुत सुंदर लग रही है। मैंने इसमें रखा है जी रिफाइंड ऑयल, सरसों का ऑयल जो भी मतलब किचन में यूज़ होता है, और सॉस, क्योंकि ये चीज़ें ना मेरी सेल्फ में चिपचिपाहट सी हो जाती है जब हम यूज़ करते हैं, थोड़ा सा तेल ढुल जाता है साइडों से तो सारी सेल्फ ख़राब हो जाती है। तो मैंने अंदर इसके एक वेट नैपकिन सा रख दिया और ऊपर से हम ये अपनी बोतलें रख देंगे। तो इस तरह जी देखने में बहुत सुंदर लग रहा है। तो ये तीनों चीज़ें मैंने इसमें रख दी है। तो फ्रेंड्स आप अपने अकॉर्डिंग इसको यूज़ कर सकते हैं। तो जी अभी इधर आइए, मैं दिखाती हूँ आपको। इसी कैनी से मैंने इधर गणेश जी का मुंह बनाया हुआ है, पोट बनाया हुआ है। ये मैंने फ़िलहाल इसमें प्लांट मतलब सूख चुका है, वो लगाने वाला है, तो प्लांट के तौर पे पोट बनाया है इसको ऐसे गणेश जी का फेस देकर। और इधर जी ये लाइजोल की बोतल से बना हुआ है। तो फ्रेंड्स मैंने तकरीबन जो भी खाली हो जाती है हमारी बोटल्स तो उनको रिसाइकलिंग रीयूज़ करना चाहिए। आगे फ्रेंड्स इस तरह के जो हमारे फ्रेश रैप के जो कार्डबोर्ड बच जाते हैं तो उनको आप इस तरह यूज़ कीजिए। जैसे मैंने ऊपर थोड़ा सा कट कर कर ये हम चरकड़ी के साथ बनाया, नाइफ वगैरह या सीजर वगैरह किचन में हम इसको यूज़ कर सकते हैं। तो I hope friends आपको आज की वीडियो अच्छी लगी हो।